आज हम सूजी और बेसन से बहुत ही सॉफ्ट और दानेदार ladoo बनाकर तैयार करेंगे। एकदम आसान रेसिपी के साथ हमने ये ladoo बनाकर तैयार किए हैं, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं। इसमें हमें कोई चाशनी नहीं बनानी है। रेसिपी ट्राई ज़रूर कीजिएगा। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। सूजी बेसन के laddu बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप बारीक वाली सूजी ली है। जो मोटी वाली सूजी होती है उसे मैंने मिक्सर में चलाकर एकदम बारीक कर लिया है। तो इस रेसिपी के लिए आपको बारीक सूजी का इस्तेमाल करना है। साथ ही हमने यहाँ पर एक कप बेसन लिया है। बेसन हमने बारीक वाला ही इस्तेमाल किया है, जो हम नॉर्मली घरों में इस्तेमाल करते हैं। कोई स्पेशल बेसन लेने की ज़रूरत नहीं है। और इसी तरह हमने यहाँ पर एक कप बूरा या Tagaar लिया है, जिसे देसी बूरा कहते हैं। आप इसकी जगह पीसी हुई चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो तीनों हमने एक एक कप लिया है। यदि आप मीठा कम पसंद करते हैं तो चीनी की क्वांटिटी में आप दो तीन चम्मच कम भी ले सकते हो। तो ये देखिए, हमने ये 250 ml वाला कप इस्तेमाल किया था इन तीनों को मेज़र करने के लिए। आप कोई भी कटोरी सेट कर लीजिए, उसी कटोरी से तीनों को लीजिएगा। और हमने यहाँ पर आधा कप देसी घी लिया है, ग्राम में ये 100 ग्राम घी है। साथ ही कुछ काजू, पिस्ता और बादाम लिए हैं बारीक कटे हुए। इनकी क्वांटिटी आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हो। और एक चौथाई चम्मच इलायची का पाउडर लिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें मैं दो चम्मच घी डाल रही हूँ। अब हम इसमें सूजी डालेंगे और सूजी को कंटिन्यू चलाते हुए लगभग आठ से नौ मिनट के लिए सेक लेंगे। सूजी और बेसन को सिकने में अलग-अलग टाइम लगता है। सूजी जल्दी से सिक जाती है और बेसन को सेकने में टाइम लगता है। तो आप सूजी और बेसन को अलग-अलग सेकिएगा। धीमी आंच पर हम इसे आठ नौ मिनट सेकेंगे और ये देखिए सूजी अच्छे से सिक गई है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो अब हम सूजी को एक अलग बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ये देखिए सूजी को हमने सेक कर रख दिया है। अब हम उसी कढ़ाई में फिर से घी डालेंगे। घी हम एक साथ बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके हम घी डालेंगे। तो अभी मैंने यहाँ पर चार चम्मच घी डाल दिया है। गैस की आंच को एकदम धीमी रखेंगे और इसमें हम बेसन डाल देंगे। हमें शुरू में घी कम लगता है और हम बहुत सारा घी डाल देते हैं। बाद में जब बेसन सिक जाता है तो वो घी छोड़ देता है। उसके बाद में जब हम ladoo बांधते हैं तो वो ladoo का शेप लेते ही नहीं है, ladoo हमारे फ्लैट हो जाते हैं। तो सबसे बड़ी गलती हम घी डालने में कर देते हैं। तो घी आप थोड़ा-थोड़ा करके ही डालिएगा। तो देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो अभी मैं इसमें दो चम्मच घी और डाल रही हूँ।
तो अब हम इसे कंटिन्यू चलाते हुए धीमी आंच पर तब तक सेकेंगे जब तक कि बेसन हल्का सा ब्राउन कलर का नहीं हो जाता है। तो बेसन को सेकने में आपको टाइम लग सकता है, लगभग 20-25 मिनट लगेगा बेसन को सेकने में। तो अभी मुझे बेसन को सेकते हुए लगभग 4 से 5 मिनट हुआ है, तो मैं इसमें एक चम्मच घी और डाल देती हूँ और बस इसे कंटिन्यू चलाते हुए भुनेंगे और गैस की आंच को धीमी रखिए ताकि बेसन एकदम अंदर तक बहुत अच्छे से सिकेगा और जब हम लड्डू खाएंगे तो वो दांतों पर बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। और ये देखिए बेसन ने घी छोड़ना शुरू कर दिया है, तो इसे भूनते रहिए जब तक कि इसका हल्का सा ब्राउन कलर नहीं आ जाता है। तो ये देखिए बेसन हल्के ब्राउन कलर का हो गया है और एकदम बढ़िया से इसने घी भी छोड़ दिया है। इसमें हमने और घी ऐड नहीं किया था। कप में हमारा एक छोटा चम्मच के करीब घी बच गया है, इसे मैं नहीं डाल रही हूँ। तो बस ये हमारा बेसन अच्छे से सिक गया है। तो इस वक्त हम इसमें ये भुनी हुई सूजी डाल देंगे। अब हम सूजी और बेसन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी में आप स्पेशली ये ध्यान रखिएगा, घी आपको एक साथ बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है। तो इससे हमारे लड्डू एकदम बढ़िया शेप में आएंगे और बहुत ही टेस्टी बनेंगे। और ये देखिए हमने सूजी और बेसन को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसी वक्त हम इसमें जो कटे हुए हमने बादाम, काजू और पिस्ता रखे थे वो भी डाल देंगे। सूजी और बेसन अच्छे से गर्म है तो हम क्या करेंगे, इन काजू, बादाम और पिस्ता को एक मिनट के लिए भून लेंगे ताकि ये भी अच्छे से भून जाएंगे। आपको अलग से भून कर लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये लीजिए हमने एक मिनट इन्हें भुना और ये हमारा मिक्सचर बिल्कुल तैयार है। गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। हमने शुरू से लेकर लास्ट तक एकदम धीमी आंच पर भुनाई की है और इस मिक्सचर को अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद हम इसमें चीनी मिलाएंगे। तो अभी मैं इसमें इलायची पाउडर डाल देती हूँ। इस वक्त इलायची पाउडर डालेंगे तो लड्डू में इलायची पाउडर की बहुत अच्छी खुशबू आएगी। आप चाहें तो साबुत इलायची को कूट कर भी डाल सकते हैं। और ये लीजिए हमारा मिक्सचर ठंडा हो गया है, यानी कि ये 90% तक हमने ठंडा कर लिया है। अब हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें बूरा डालेंगे या चीनी का पाउडर इस्तेमाल कर रहे हैं तो थोड़ा-थोड़ा करके डाल दीजिए और इसे हाथों से मिक्स कीजिए। हाथों से ये एकदम बढ़िया से मिक्स हो जाएगा। और अब मैं बची हुई चीनी का पाउडर भी इसमें डाल देती हूँ। तो मैंने ये सारा ही इसमें डाल दिया है और इसे बढ़िया से मिक्स कर लीजिए। और ये हमारा लड्डू बांधने के लिए मिक्सचर बिल्कुल तैयार हो चुका है। एकदम आराम से इसके लड्डू बन रहे हैं। आपको थोड़ा भी लगे कि लड्डू नहीं बन रहे हैं तो बचा हुआ एक चम्मच घी भी इसमें डाल दीजिएगा, लेकिन ये लड्डू एकदम आसानी से बांधे जा सकते हैं। तो घी यदि आप परफेक्टली इसमें डालेंगे तो आपके लड्डू एकदम बढ़िया से बंधेंगे। मैं लड्डुओं पर एक एक छोटा छोटा टुकड़ा पिस्ता का लगा रही हूँ ताकि लड्डू देखने में भी बहुत सुंदर लगे, क्योंकि हमने जो इसमें ड्राई फ्रूट्स डाले थे वो तो सारे लड्डू के अंदर ही चले गए हैं।
और ये लीजिए, एक एक करके मैंने सारे ladoo बनाकर तैयार कर लिए हैं। हमारे मेज़रमेंट में लगभग 16 से 17 ladoo बनकर तैयार हो जाएंगे। एकदम सॉफ्ट ladoo बने हैं। रेसिपी ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।